दोस्तों, आप देख रहे हैं Sundar Bihar. आज संडे है और मैं हाजिर हूँ Sunday comment box लेकर के। मछली से जुड़ा हुआ यानी फिशिंग से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल है तो हमें कमेंट करके पूछिए, मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों का जवाब देने के लिए। अगर कोई सवाल छूट जाएगा तो मैं कोशिश करूंगा अगले संडे को जवाब देने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो, देखते हैं सबसे पहले किन का कमेंट है। यहाँ पहला कमेंट है शाह मोहम्मद सुहैल के तरफ से। ये पूछते हैं कि कांटा और कंडीली यानी फ्लोटिंग के बीच में कितना अंतर रखें, विस्तार में बताइए। तो दोस्त देखिए, अगर बारिश का मौसम है, अगर बरसात के दिन में आप शिकार करना चाहते हैं और पानी अगर ज़्यादा गहराई है, अगर आपको अंदाज़ा है, अगर बरसात के दिन में आप शिकार कर, करना चाहते हैं तो आप ख्याल कीजिए मिडिल में, यानी पानी का तीन हिस्सा होता है तो आप मिडिल में फ्लोटिंग को जो है आपका कांटा जो है मिडिल में होना चाहिए। अगर बरसात बीत चुका है, अगर ठंडा के मौसम में आप शिकार करना चाहते हैं तो आपका कांटा ज़्यादा नीचे गहराई में होना चाहिए। बरसात के दिन में आप मिडिल में या थोड़ा ऊपर रखेंगे। अगर पानी के गहराई का आपको पता नहीं है तो कम से कम तीन मीटर तीन मीटर गहराई में आप कंडीली डाल सकते हैं, यानी कि हुक डाल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आप शिकार करके हमें ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा। ओके, thank you sir. अगला कमेंट है संजय थापा की तरफ से। ये लिखते हैं, प्रसन्न उत्तर प्रोग्राम is quite good, समय थोड़ा ज़्यादा लीजिए। सर, आपके कहने की वजह से मैं इस हफ्ता संडे को वीडियो मैं 10 मिनट का बनाया हूँ। अगर हमारे जो श्रोता हैं, व्यूअर हैं, उनको वीडियो अच्छा लगता है तो मैं कोशिश करूँगा हर संडे को 10 मिनट का वीडियो बनाने के लिए। अभी तक मैं सिर्फ 5 मिनट का वीडियो बनाता था, 5 या 6 मिनट का। मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट संडे को मैं 10 मिनट का वीडियो बनाने के लिए। इस तरह क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मैं कमेंट का जवाब दूंगा और जो हमसे राय और आइडिया मांगेंगे मैं कोशिश करूंगा जवाब देने के लिए। ओके, thank you sir. अगला कमेंट है सुनील कुमार की तरफ से। ये लिखते हैं, सर मेरे घर के पास तालाब है, उसमें नैन मछली बहुत ज़्यादा है मगर कांटे में नहीं पकड़ती है। ये लिखते हैं कि केचुआ में लगा करके पाँच छः घंटे बैठते हैं तब जाके कभी-कभी एक दो पकड़ती है, कोई चराई ये पूछना चाहते हैं। देखिए सर, केचुआ से नैन मछली पकड़ती है, कम पकड़ती है। अगर आप आटे में केचुआ को मसल करके मिला दें, मान लीजिए कि आप एक मुट्ठी आटा लेते हैं तो कम से कम चार पाँच केचुआ जो है उसका पहले मिट्टी निकाल दीजिए, निकाल करके उसको आटे में मिला दीजिए। नहीं, अगर केचुआ नहीं मिलाना चाहते हैं तो आप घोंघा लीजिए, घोंघा को फोड़ करके उसके बॉडी का जो पानी होता है उससे आटा गूंधिए, गूंध करके और इस तरह से आप शिकार कर लीजिए दोस्त। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो इस बारे में हमारे चैनल पर एक वीडियो है, वीडियो है, आप उसको देख सकते हैं। सेम ऐसे ही चारा उसमें भी बताया गया है। उम्मीद करता हूँ आप शिकार करके हमें ज़रूर रिप्लाई करेंगे। Thank you दोस्त।
अगला कमेंट है असीम साजिद की तरफ से। ये लिखते हैं कि भाई मैं तो आपका शागिर्द हो गया, कमाल की चीज़ बताए हैं और मैंने इसको आज़माया है, शुक्रिया। दोस्त मैं भी आपको शुक्रिया बोलना चाहूँगा, आपने आज़माया और आप कामयाब हुए। मैं उम्मीद करूँगा कि आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को भी ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठाएं। और Sundar Bihar पर जो हमारे comment box को देख रहे हैं वो भी इस वीडियो को देखें और देख करके इसको ट्राई ज़रूर करें। Okay sir, thank you sir. अगला कमेंट है पवन सिंह की तरफ से। ये लिखते हैं कि फोर अंगूरा यानी चार अंगूरा फासला में कितना केजी का रोहू फंस सकता है। सर चार उंगली वाला जो जाल है, फासला जाल होता है, उसमें कम से कम डेढ़ किलो से ऊपर की मछली पड़ेगी और तकरीबन बड़ी से बड़ी मछली उसमें चार किलो पाँच किलो की पड़ सकती है। लेकिन अगर चार पाँच किलो की मछली पकड़ेगी तो आप सावधानी से मछली को निकालिएगा, नहीं तो आपका जाल तोड़ के मछली भाग सकती है। उम्मीद करता हूँ आप शिकार करने के बाद हमें ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा। Okay, thank you sir. अगला कमेंट है प्रेम कुमार की तरफ से। लिखते हैं कि सर रात में कैसा चारा डालें कि सुबह मछली मिल जाए। दोस्त देखिए, अगर रात में आप शिकार करना चाहते हैं हुक में लगा करके तो आपको चराई डालना ज़रूरी है, थोड़ा डालिएगा, ज़्यादा नहीं। इससे क्या होगा कि मछली पहले चराई खाएगी, बाद में आपके हुक के तरफ आएगी। मैं इसमें एक चीज़ और ख्याल कीजिएगा, आप जब भी कांटा डालिएगा आठ दस कांटा डालिएगा। अगर कार्प फिशिंग करना चाहते हैं यानी रोहू ग्रास इस तरह की मछली पकड़ना चाहते हैं तो आप गुच्छा वाला हुक डालिए, क्योंकि गुच्छा वाला हुक में मछली पकड़ती है। अगर मछली का मुंह कांटा में हल जाता है तो जल्दी निकलती नहीं है। अगर आप बुआली मछली, सौरा मछली या magur machhali पकड़ना चाहते हो तो उसके लिए आप चराई नहीं डालेंगे, सिर्फ चारा डाल देंगे हुक में लगा के और वो मछली आसानी से पकड़ेगी। उम्मीद करता हूँ सर आप शिकार करके हमें ज़रूर रिप्लाई कीजिएगा। ओके, thank you sir. अगला कमेंट है एन के अनुराग के तरफ से। ये लिखते हैं कि ट्रिपल हुक में एक से दो इंच की पोठिया मछली लगाएं या नहीं, हुक साइज डेढ़ इंच, प्लीज़ रिप्लाई भाई। देखिए सर, अगर ट्रिपल हुक जो है एक साथ ज्वाइंट है तो ये मछली जो है आप कांटा में लगाने में ध्यान रखिएगा, क्योंकि अगर आप बड़ी मछली पकड़ना चाहते हैं, चार पाँच छः किलो की जो मछली है उसको शिकार करना चाहते हैं आप तो लगा करके देख सकते हैं। अगर ज्वाइंट नहीं है, कांटा आपका ज्वाइंट नहीं है, अलग अलग है तो बेहतर है। और आपको मैं राय दूंगा कि अगर बड़ी मछली है तो बड़ी मछली आप कांटा में लगा सकते हैं। अगर छोटी मछली का शिकार करना चाहते हैं तो सिंगल हुक जो होता है या डबल हुक होता है या ट्रिपल जो धागा में अलग अलग बांधा होता है, ये वाला चीज़ आप इस्तेमाल कीजिए। अगर ट्रिपल हुक आपस में ज्वाइंट है तो उससे बचिए, क्योंकि मछली को निगलने में परेशानी होगा और आपके हाथ से शिकार नहीं आएगा। इसलिए दोस्त मैं उम्मीद करता हूँ इस तरह से आप शिकार करेंगे। Okay, thank you sir.
अगला कमेंट है ओपी निषाद की तरफ से। ये लिखते हैं, सर आप बहुत सारा वीडियो बनाए हैं, इसमें बेट सबसे अच्छा है। ओके थैंक यू सर, मैं भी आपको शुक्रिया कहना चाहूँगा सर कि आप हमारा जो हम चारा बनाते हैं उसको आप पसंद करते हैं और उसको इस्तेमाल करके आप फ़ायदा उठाते हैं। ओके थैंक यू सर. अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी उससे फ़ायदा उठाएं। Thank you sir. अगला कमेंट है फैजान अख्तर की तरफ से। ये लिखते हैं कि आज मैं आपके बताए बेट से रोहू, कतला और कॉमन कार्प थ्री फिश पकड़ा, thanks for help. Okay sir thank you. मैं भी आपको थैंक यू बोलूँगा कि आपने शिकार किया, आप खुश हुए और हमें कमेंट किए। दोस्त अगर आपको फ़ायदा होता है तो ये जिस वीडियो से आपने चारा बनाया उस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और रिश्तेदारों को शेयर कीजिए ताकि वो भी फ़ायदा इससे उठाएं। अगर आप सोशल मीडिया चलाते हैं तो कोशिश करिए कि वहाँ भी आप शेयर कर दीजिए ताकि दूसरे लोग भी उससे फ़ायदा उठाएं। ओके, उम्मीद करता हूँ सर आप फिर शिकार करेंगे, हमें फिर रिप्लाई करेंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है आर एस सिंह की तरफ से। ये लिखते हैं, का भाई सब्सक्राइब तो कर दिया, मछली नहीं पकड़ेगा तो गाली भी आप ही खाइएगा या खाएंगे। सर मैं कहूँगा आपसे, आप तो मछली पकड़ने से पहले ही दिल छोटा कर लिए सर, ट्राई तो कीजिए। ये बिल्कुल आजमाया हुआ चारा है, हमने शिकार किया अपने दोस्तों के साथ, हमने शिकार किया और कितना समय में हमने कितना मछली पकड़ा, इसके बाद ये चारा बनाया जाता है। आप ट्राई कीजिए सर, आपको शिकार मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। आप दिल छोटा नहीं कीजिए, ज़रूर शिकार कीजिए। उम्मीद करता हूँ आप शिकार करके हमें ज़रूर रिप्लाई करेंगे। Thank you sir. अगला कमेंट है वाजिद खान के तरफ से। ये लिखते हैं कि सर तालाब में केवई, सिंघी और सौल बहुत है, लेकिन चारा खाने नहीं आता है, जो आता वो मार लेते हैं, लेकिन तीन चार ठो है, मतलब तीन चार तीन चार मछली मार पाते हैं, रिप्लाई चाहते हैं। सर मैं एक बढ़िया चारा बताता हूँ। अगर आप केवई मछली, सिंघी मछली या सौल मछली पकड़ना चाहते हैं तो आप घोंघा लीजिए। घोंघा को तोड़ करके उसका वाइट वाला जो हिस्सा है उसको निकाल करके, अगर बड़ी मछली पकड़ना चाहते हैं तो पूरा एक सिंगल घोंघा लगाइए, उसका जो नरम वाला हिस्सा है वो निकाल दीजिए। निकाल करके जो हार्ड वाला वाइट वाला हिस्सा है उसको हुक में लगाइए और लगाने के बाद से केकड़ा पकड़िए। केकड़ा को पकड़ करके उसको तोड़िए। उसके बॉडी के अंदर जो पीला कलर का यानी येलो कलर का जो मांस है, एक्चुअली वो मांस नहीं है, तेल है, तो उसका तेल जो है आप घोंघा के ऊपर लगा करके इस तरह कांटा फेंकिए, फिर उसका आप रिजल्ट देखिए, आपको खुद पता चलेगा। इस तरह से आप कम समय में बड़ी मछली और छोटी मछली जो भी आप पकड़ना चाहते हैं बहुत आसानी से पकड़ेंगे। उम्मीद करता हूँ सर आप शिकार करके हमें ज़रूर रिप्लाई करेंगे। Thank you sir.